सो हेलो एवरीवन, बात करते हैं आज TBZ के बारे में। यहाँ पर आप देख रहे हैं इस शेयर में पाँच परसेंट का लोअर सर्किट लग चुका है। सो आगे इस शेयर में क्या करें, क्या इसका सपोर्ट लेवल रेजिस्टेंस लेवल निकल कर आ रहा है, ये इस वीडियो में बताती हूँ मैं। आगे बढ़ने से पहले आप लोग हमारा व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक इन डिस्क्रिप्शन। यहाँ पर दिया था हमने शिल्पा मेडिकेयर का स्टॉक और आप देखेंगे इसके ऑल टारगेट डन हो चुके हैं। चलिए हम पहले यहाँ पे TBZ के अगर रिटर्न्स चेक करें तो देखेंगे आप फाइव डेज़ में भी एकदम से इसमें यूसी लग रहा है, फिर एलसी लग रहा है। ओवरऑल फाइव डेज़ में तो यहाँ पे अभी नेगेटिव रिटर्न्स इसने प्रोवाइड किए हैं। वन मंथ में वैसे बढ़िया रिटर्न्स दिए हैं इसने 44 percent and past six month में भी बहुत बढ़िया रिटर्न्स प्रोवाइड किए हैं 168 69 percent almost. Year to date में भी बढ़िया रिटर्न्स हैं एंड वन ईयर में देखा जाए तो रिटर्न्स इसके सही नज़र आ रहे हैं, बढ़िया नज़र आ रही हैं। फाइव ईयर्स में भी सही रिटर्न्स प्रोवाइड किए हैं, वैसे वन ईयर में ज़्यादा अच्छे रिटर्न्स थे। एंड ऑल टाइम में भी आप देख रहे हैं अब जाकर यहाँ पर शेयर पॉजिटिव रिटर्न्स प्रोवाइड कर रहा है ऑल टाइम में। अदरवाइज़ यहाँ पर 287 का लेवल यहाँ पर पार नहीं हो रहा था, 240 70 का लेवल्स गाइस यहाँ पे पार नहीं हो रहा था, यहाँ पे हो चुका है जो, ठीक है। सो चलिए आगे चलते हैं हम डायरेक्टली चार्ट पर, क्या इसका चार्ट नज़र आ रहा है, बट उससे भी पहले चलिए हम यहाँ पे पहले देख लेते हैं फंडामेंटली कैसा स्टॉक है ये। आपको पता होगा ये ज्वेलरी से रिलेटेड शेयर है और यहाँ पर शेयर होल्डिंग पैटर्न देखें अगर हम पहले इसका, सो शेयर होल्डिंग पैटर्न में मेजॉरिटी वैसे प्रमोटर्स के पास है 74% एंड एफआईआई के पास भी 0.76% इसके स्टेक हैं। डीआईआई के पास कुछ नहीं है अभी इसके स्टेक 0% देख रहे हैं आप, और पब्लिक को 25% दिया गया है। सो मेजॉरिटी यहाँ पे प्रमोटर्स के ही पास है। सो देखा जाए यहाँ पर शेयर होल्डिंग पैटर्न बढ़िया नज़र आ रहा है। अगर नज़र मारें हम यहाँ पे बैलेंस शीट पर तो आप देखेंगे जो इनकी पहले तो रिजर्व्स देखिए आप, रिजर्व्स इनके बढ़ रहे हैं बट साथ में बोरोइंग्स भी रिजर्व्स के साथ बढ़ रही है, तो थोड़ा सा रिस्की भी नज़र आ रहा है, बट इतना ज़्यादा भी बोरोइंग्स नहीं है उस मुकाबले जिस हिसाब से यहाँ पे बोरोइंग्स वैसे कम भी हुई थी बीच में, का मतलब 600 से यहाँ बीच में ये 500, 438 भी हुई थी, कम हुई थी बोरोइंग्स। सो आगे चलकर यहाँ पर जैसे जैसे कंपनी को प्रॉफिट होता है मे बी बोरोइंग्स कम होगी। चलिए देखते हैं, ये तो डिपेंड करता है लॉन्ग टर्म में।
बाकी हम बात करें सेल्स, सो सेल्स कंपनी की बढ़ रही है। हाँ, यहाँ पर डिप रहा एक टाइम पे मार्च क्वार्टर में, बाकी यहाँ पे सेल्स इनकी ठीक ठाक जनरेट हो रही है और जो एक्सपेंसेस हैं ये एक्सपेंसेस अंडर सेल्स ही रहे हैं। सो ओवरऑल जो इनका नेट प्रॉफिट आप देखेंगे यहाँ पर, जो इनका नेट प्रॉफिट जनरेट हुआ है, पहले तो हाँ जून 2021 में कंपनी लॉस में थी, बट now 17 करोड़ का इनको जून 2024 में प्रॉफिट हुआ है। सो प्रॉफिटेबल है कंपनी, काफ़ी टाइम से यहाँ पे प्रॉफिटेबल ही आप देख रहे हैं, दिख रही है कंपनी। सो क्वार्टरली रिजल्ट भी इनके सही डिलीवर हो रहे हैं, बैलेंस शीट भी ठीक ठाक है और यहाँ पर शेयर होल्डिंग पैटर्न भी सही नज़र आ रहा है। तो चलिए हम डायरेक्टली चलते हैं यहाँ पर चार्ट पर, क्या इसका सपोर्ट लेवल रेजिस्टेंस लेवल निकल कर आ रहा है। तो वेट कीजिए, जिनके पास भी ये शेयर है, यहाँ पर एक ब्रेकआउट आ चुका है इस स्टॉक में, तो वेट कीजिए। फ्रेश एंट्री अपने ओन रिस्क में आप लोग ले सकते हैं। ये video only for educational purpose से है। सो सपोर्ट लेवल, इसका पहला सपोर्ट लेवल जो नज़र आ रहा है अभी तो आप देखेंगे 282 के करीब इसका प्राइस चल रहा है। सो 270 के अराउंड इसका पहला सपोर्ट लेवल रहेगा और ये मैं आपको वीकली टाइम फ्रेम में बता रही हूँ, ठीक है। अगर मतलब फ्राइडे को अगर ये 270 से डाउन आता है देन 232 के अराउंड इसका support level, next support level नज़र आ रहा है। तो इतना डाउन तो नहीं आएगा, बट जिस हिसाब से इसमें एलसी लगता है एकदम से, ठीक है। वीकली टाइम फ्रेम में बता रही हूँ, मिड टर्म पर्सपेक्टिव से बता रही हूँ। और एक रेजिस्टेंस इसकी 350 51 के अराउंड है। अगर ये इसके अबाव सस्टेन करे, एक closing candle they on weekly time frame, तब 400 के अराउंड जाता हुआ दिख सकता है। सो वेट कीजिए और फ्रेश एंट्री अपने ओन रिस्क में लीजिए। ये video only for educational purpose से है। Thanks for watching this video.